जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, आपकी तैयारी बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी। स्वागत करता हूं अपने platform B L education and motivation पे। जो पहली बार देख रहे हैं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने परिवार का हिस्सा बने ताकि आपको सभी प्रकार के नोटिफिकेशन, गाइडेंस और प्रिपरेशन के लिए विभिन्न प्रकार की जानकारी आप लोगों तक पहुंचे। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले और आपको ये जानकारी हासिल हो। दोस्तों, अभी Delhi Police vacancy है वो काफ़ी चर्चा के अंदर है, क्योंकि पहले एक एस एस सी के द्वारा कैलेंडर जारी हुआ था और उसके अंदर एक स्पष्ट नोट लिखा हुआ था कि अब Delhi Police की जो भी Vacancy है वो डिपार्टमेंट Delhi Police के द्वारा करवाई जाएगी। तो ये Vacancy आई थी और उसके बाद में ये भी एक आर टी आई के तहत ये भी पूछा गया था कि Delhi Police की Vacancy आएगी कि नहीं आएगी, आएगी तो कितने पदों पर आएगी। ये तमाम प्रकार की जितनी भी जो जानकारी है वो एक हमें आर टी आई के माध्यम से भी मिला था। और उससे पहले Delhi Police का लिए एक एस एस सी के द्वारा जो कैलेंडर जारी होता है एस एस सी का, उसके अंदर ये Vacancy के बारे में ऐसा बोला गया था। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये चर्चा करेंगे, आप वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना कि कौन करवाएगा इस Delhi Police की भर्ती को। उसके बाद में भर्ती की तिथि हुई घोषित, यानी कि भर्ती की तिथि के बारे में भी हमें पता चल गया है। उसके बाद में क्या रहेगा syllabus इसके अंदर और कितने पद होंगे। तो दोस्तों, हम पहला जो हमारा पॉइंट है इससे हम कवर करते हुए जाएंगे। आप वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें ताकि यहाँ की सारी इन्फॉर्मेशन, सारी जानकारी आपको मिल सके और आप इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी आप हासिल कर सके और इसी हिसाब से आप अपने प्रिपरेशन करें, अपनी तैयारी करें। तो दोस्तों, कौन करवाएगा भर्ती? जब हमारा एस एस सी के द्वारा एक कैलेंडर जारी किया गया और उस कैलेंडर के अंदर ये बोला गया कि Delhi Police की Vacancy है वो Delhi Police के द्वारा करवाई जाएगी। लेकिन दोस्तों, अभी जितनी भी जो जानकारी है, अभी जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन है वो Delhi Police के द्वारा जब मिल रही है तो वहाँ से ये पता चल रहा है कि ये Vacancy है वो Delhi Police के द्वारा नहीं, एस एस सी के द्वारा ही करवाई जाएगी। और ये निश्चित है और ये कंफर्म हो गया है कि Delhi Police की Vacancy Delhi Police के द्वारा नहीं करवाकर एस एस सी के द्वारा ही करवाई जाएगी। तो आप निश्चिंत रहें, Delhi Police इस Vacancy को नहीं करवाएगा और एस एस सी ही करवाएगी। अब बात रही ये कि एस एस सी अगर इसको करवाएगी तो कैलेंडर के अंदर ऐसा क्यों लिखा कि Delhi Police के द्वारा करवाई जाएगी और नहीं उसके अंदर ये इस Vacancy के बारे में बताया गया, टाइम टेबल दिया गया कैलेंडर के अंदर। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, एस एस सी है, एस एस सी के द्वारा साल में दो बार कैलेंडर जारी किया जाता है। तो एक कैलेंडर आपका अभी आने वाला है और एक कैलेंडर आपका पहले जारी हो गया, जनवरी के लगभग या दिसंबर जनवरी में जारी होता है। और दूसरा कैलेंडर है वो आप लोगों के लिए मार्च अप्रैल या मई जून के लगभग आपका ये कैलेंडर है वो जारी होगा। तो ये जो कैलेंडर अभी आप लोगों के समक्ष एस एस सी के द्वारा जो कैलेंडर आएगा, इसके अंदर आपको जरूर ये देखने को मिलेगा कि Delhi Police की Vacancy है वो एस एस सी के द्वारा ही करवाई जाएगी। और ये Vacancy कब करवाई जाएगी इसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। हमारा सेकंड पॉइंट कि ये तिथि घोषित हो गई, ये कब करवाया जाएगा। दोस्तों, ये Vacancy है वो एस एस सी के द्वारा ही सितंबर के महीने के अंदर प्रस्तावित है।
ये सितंबर के महीने के अंदर ये एस एस सी के द्वारा ये Vacancy है दिल्ली पुलिस Constable की एग्जीक्यूटिव की, ये प्रस्तावित है और सितंबर के महीने के अंदर ये Vacancy आप लोगों के समक्ष आ सकती है। और सितंबर से पहले जो भी कैलेंडर एस एस सी के द्वारा आएगा उसके अंदर ये Vacancy आपको देखने को हंड्रेड परसेंट मिल सकती है। इसके बाद में दोस्तों इसका syllabus क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, तो दोस्तों अभी तक एस एस सी के द्वारा और दिल्ली पुलिस के द्वारा दोनों के द्वारा ये नहीं बोला गया है कि इसके syllabus के अंदर किसी भी प्रकार का बदलाव या किसी भी प्रकार का चेंजिंग किया जाएगा। तो अभी तक हंड्रेड परसेंट जो आपका पिछली भर्ती के अंदर जो आपका syllabus था वो का वही syllabus यहाँ पर रहने वाला है। तो आप निश्चिंत होकर इसकी तैयारी कर सकते हैं। आप जो पिछले प्रीवियस पेपर देखिए, प्रीवियस आपका जो syllabus है उसको उठाइए और उसी के हिसाब से आप अपने टॉपिक क्लियर कीजिए, आप अपनी तैयारी कीजिए, क्योंकि syllabus इसके अंदर चेंजिंग नहीं होने वाला है। अभी तक syllabus चेंज होने के बारे में किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आप अभी तक नहीं आई है, तो आप निश्चिंत रहें, इसका syllabus है वो का वही रहने वाला है। अब रही बात कि हमारे पद कितने होंगे, ये पदों के बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि पद जब आर टी आई के द्वारा पूछा गया तो वहां पर बताया था कि साढ़े छः हज़ार पदों के लगभग Vacancy खाली है। तो इसी के आधार पर दोस्तों ये मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि ये Vacancy साढ़े छः हज़ार नहीं, कम से कम आपके साढ़े सात हज़ार पदों के ऊपर ये Vacancy आने वाली है। और इसके अंदर पुरुष और आ, महिलाएं दोनों के लिए ये Vacancy है और दोनों के लिए दिल्ली पुलिस के द्वारा यानी कि सेंटर के अंदर और दिल्ली पुलिस के अंदर तैंतीस परसेंट जो महिलाओं का आरक्षण है वो बरकरार यहाँ पर रखा जाता है। और इसके अंदर यानी कि एक तिहाई जो Vacancy है ये महिलाओं के लिए यहाँ पर रिजर्व रहती है। तो जितनी भी साढ़े सात हज़ार का एक तिहाई यानी कि एक भाग है वो महिलाओं के लिए और दो भाग हैं वो पुरुषों के लिए। तो यहाँ पर कम से कम आपका पाँच हज़ार पदों के लगभग है Vacancy वो पुरुषों के लिए आने वाली है और ढाई हज़ार पदों के लगभग Vacancy है वो महिलाओं के लिए यहाँ पर आने वाली है। तो आप निश्चिंत होकर इसकी तैयारी कर सकते हैं। जो भी इस Vacancy के अंदर दिल्ली पुलिस के अंदर जाने का सपना रखता है, वर्दी पहनने का जिसके अंदर जुनून है, तो वो तैयारी करें। इसके अंदर काफ़ी अच्छी संख्या के अंदर पद यहाँ पर आप लोगों के लिए आने वाले हैं। syllabus भी वो का वही है और एस एस सी के द्वारा ये पेपर करवाया जाएगा। सितंबर के लगभग यहाँ पर आपकी ये Vacancy आने के पूरे पूरे चांस है। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आई होगी। इसके बाद में मैं एक वीडियो के माध्यम से आपको इसका जो syllabus है, इस syllabus के बारे में कंप्लीटली आपको जानकारी दे दूंगा और साथ ही साथ एक ये भी आपका डाउट क्लियर कर दूंगा कि जो इसको लाइसेंस को लेकर जो भी दुविधा आप लोगों के मन में है कि लाइसेंस कितना पुराना चाहिए, कौन सा लाइसेंस आपके लिए होना चाहिए, इसके अलावा महिलाओं को या पुरुषों को दोनों को लाइसेंस चाहिए या एक को चाहिए, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तब तक उम्मीद करता हूं आप अपना टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। जय हिंद, जय भारत।